अन्नदाता बड़ी मेहनत से खेतों में अपनी फसल को उगाता है, उसकी रखवाली करता है। अगर उन्हीं फसलों पर अचानक कीड़ों ने अपना डेरा जमा लिया तो वो किसान की मेहनत से उगाई गई फसल को तबाह कर देते हैं, जिससे किसान हताश और निराश हो जाता है। वो ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि अब साल भर उसके परिवार का खर्च कैसे चलेगा, वो अपने परिवार को क्या खिलाएगा। ऐसा ही एक मामला बिहार के मुंगेर संग्रामपुर प्रखंड से सामने आया है, जहां पर रामपुर पंचायत के पास मंझगांय गांव के किसानों ने जिला कृषि पदाधिकारी मुंगेर को आवेदन देते हुए कहा है कि लगभग 20 से 25 हेक्टेयर फसलें कीट के प्रकोप के कारण बर्बाद हो गई है।
नहीं लेना चूना घुसो ना।
किसानों द्वारा दिए गए आवेदन में यह भी कहा गया है कि प्रखंड से अनुदान पर बीज और कुछ बाजार से खरीदकर लगाया गया था। फसल भी बहुत अच्छा और बढ़िया थी, परंतु अचानक एक सप्ताह पहले आंशिक रूप से कीट का प्रकोप इतना बढ़ गया है कि देखते ही देखते विकराल रूप ले लिया है। लगभग 20 से 25 हेक्टेयर फसल बर्बाद हो चुकी है। किसानों का कहना है कि कीटों का जिसका प्रकोप बढ़ता ही जा रहा है।
आज तक की ज़िंदगी में ऐसा तो बीमारी हम देखे नहीं थे कि इस तरह का भी होता है। और दूसरा का खेत हम कर रहे हैं गैर रैयत के रूप में, और लगभग हम डेढ़ हेक्टेयर के लगभग कर रहे हैं लगभग, और सारा का सारा ध्वस्त हो चुका है। अगर हम लोग को कुछ मुआवजा नहीं मिला तो हमको लगता है कि अब रोड पे जाके हमको जान आत्महत्या देना पड़ जाएगा। अपने आप को हम रोक नहीं पा रहे हैं, इस स्थिति में आ चुके हैं सर। कि किसी तरह से हो सके, जैसे हो सके हम लोग को मुआवजा का कोई ना कोई जरिया दिखाइए, किसी प्रकार से उसको दीजिए, सरकार से किसी तरह से दिलवाइए। हम अपने आप को अब नहीं रोक सकते हैं सर।
अभी
ऐसा नहीं, आज नहीं कल भी देखे, परसों रोज आएंगे। इस तरह से स्थिति ये बन गई है कि अब धान कटने के स्थिति में भी नहीं है, धान पूरा सो चुका है और हार्वेस्टर तो चल ही नहीं सकता है क्योंकि मिट्टी इतनी धंसी हुई है कि उसमें हार्वेस्टर भी नहीं चल सकता। और
वहीं जिला कृषि पदाधिकारी मुंगेर ने खेत में खराब हुई फसलों का जायजा लेने के बाद क्या कहा, सुनिए।
ये देखिए, ये कीड़ा जो है ये इसको भूरा मधुआ कहते हैं, ब्राउन प्लांट हॉपर बीपीएच। तो ये कई बार होता है कि ये इस बार जो हमारा मौसम का कंडीशन था वो है ह्यूमिडिटी है वो अभी हाई है, मतलब आर्द्रता जो है वो हाई थी। और अभी भी देखिए, अभी आपको छठ के बाद का समय है, नवंबर, अभी 10 नवंबर तक हम लोग आ चुके हैं और अभी भी इतनी गर्मी पड़ रही है कि चारों तरफ सबके चेहरे पे पसीना है। तो आर्द्रता और उमस भरा मौसम है, ये कीड़े के लिए जो है उसके जीवन काल के लिए अच्छा मौसम था, इसलिए कीड़े का अटैक हुआ है। और इस पंचायत में हम अभी भ्रमण करने आए हैं और ये Rampur में है हम लोग।
कौन सा पंचायत में भ्रमण करने?
हाँ, इस पे अभी हम लोग तत्काल रूप से हमारे जो पंचायत के कृषि समन्वयक है उनकी एक प्रतिनियुक्ति कर दिए हैं, वो क्षति का आकलन करेंगे और इसके संबंध में हम लोग राज्य को, जो हमारी राज्य सरकार है उसको एक रिपोर्ट हम लोग तुरंत देंगे और जो हर दिन दी जा रही है रिपोर्ट, तो वो हर दिन रिपोर्ट के हिसाब से ये क्षति का आकलन करके देंगे। और।
दर्जनों किसानों ने जिला कृषि पदाधिकारी मुंगेर से कीटों से निजात पाने की मांग की है, जिसमें तारापुर के अनुमंडल कृषि पदाधिकारी संदीप राज ने किसानों के खेतों में जाकर जांच की और सही पाया कि किसानों की फसल किस प्रकार बर्बाद हो चुके हैं। इस पर किसानों का आश्वासन दिया गया कि आपकी फसल बर्बादी के निराकरण के लिए जिले से लेकर राज्य स्तर तक भेजा जाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए मुंगेर से इम्तियाज की रिपोर्ट।